जोर से बोलो। बाईस हजार। एक लाख सैंतीस हजार। पूरा करो पूरा करो। एक लाख सैंतीस हजार। पूरा करो पूरा करो।
लखनऊ के निशातगंज स्थित बेसिक शिक्षा निदेशालय में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में बाईस हजार सीटों को जोड़ने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन 110 दिनों से जारी है। करीब दो महीने से कुछ लोग पानी की टंकी पर भी चढ़े हुए हैं। अभ्यर्थियों के प्रदर्शन को देखते हुए कमेटी का गठन किया गया था, परंतु अभी तक कमेटी की कोई रिपोर्ट नहीं आई है। अभ्यर्थियों ने बताया कि या तो सरकार हमारी मांगे पूरी नहीं करना चाहती या फिर हमें अनसुना कर रही है। योगी सरकार को सुध लेना चाहिए, नहीं तो आगामी विधानसभा चुनाव 2022 में खामियाजा भुगतना पड़ेगा। वहीं एक अभ्यर्थी ने बताया कि कमेटी के अफसर सिर्फ और सिर्फ आश्वासन दे रहे हैं, अधिकारियों की लापरवाही के चलते हम लोग बाहर हैं, नहीं तो नौकरी कर रहे होते।
सर हम योग्य अभ्यर्थी हैं, योगी जी के मानक पर पास हैं, क्योंकि हमने यूपी टेट क्वालिफाई किया, उनका जो मानक था वो पास किया, सुपर टेट क्वालिफाई किया, मानक में उनके हम लोग पास है। लेकिन हमें आपको ये मतलब बताते हुए बड़ा मतलब मतलब ये शर्म महसूस हो रही है कि हम सारे मानक को पास होते हुए भी इस योग्यता को सिद्ध करने के लिए यहाँ पे हमको धरना देना पड़ रहा है, क्योंकि नब्बे नंबर वाला, सत्तानवे नंबर वाला जो है अभ्यर्थी वो शिक्षक बना बैठा है और हम लोग यहाँ पे सौ, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह, एक सौ पाँच नंबर जो के लिए है आज यहाँ पर धरना दे रहे हैं, अपनी योग्यता को सिद्ध करने के लिए यहाँ पर धरना दे रहे हैं। तो यहाँ पर ये बात मैं कहना चाहूँगा कि मुख्यमंत्री जी हमारी योग्यता को पहचाने और कम से कम जो अधिकारी आपके पास बात नहीं पहुँचा रहे हैं सही ढंग से, उसको आप संज्ञान में ले, अपने स्तर से उस बातों को पता करें कि क्या दिक्कत हुई है जो ये आज बच्चे बाहर है। एकेडमिक की वजह से हम लोग बाहर है, एकेडमिक उस समय हम लोगों की कम बनती थी, आज नए बच्चे हैं जिनकी एकेडमिक अच्छी बन जा रही है। उस, उस समय मानक कुछ और था, जो एग्जाम होते थे उस समय जो नंबर दिए जाते थे उस समय का मानक कुछ दूसरा था, इस समय का मानक दूसरा है। उस समय का पचपन परसेंट इस समय का लगभग पचासी नब्बे परसेंट के बराबर है। तो योगी जी से बस यही मैं कहना चाहूँगा कि वो एकेडमिक की वजह से हम लोग बाहर हैं, तो और हम कुछ अलग मांग भी नहीं कर रहे हैं। चलिए एकेडमिक जो है वो अलग बात हो गई। आप जो है एक लाख सैंतीस हज़ार जो दो पार्टों में आपने भरना था, सुप्रीम कोर्ट का आदेश था, तो आप एक काम ये करिए कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो बची हुई सीटें हैं उनको आप उनहत्तर हज़ार में ऐड करिए और सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करते हुए दो भर्तियों में पूरे पद भरने थे तो आप उनको जोड़ के हम लोगों को नियुक्ति दें, बस यही हम कहना चाहेंगे।
सरकार से बस इतना ही कहना चाहूँगा माननीय मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री से कि आप लोग प्रदेश के मुखिया हो और माननीय शिक्षा मंत्री जी आप बेसिक शिक्षा मंत्री हो। नौनिहालों की ज़िंदगी के साथ आप लोग इस तरीके से खिलवाड़ करोगे, कभी हम लोगों ने सपने में भी नहीं सोचा था। शिक्षा जैसे गंभीर मुद्दे को आप लोगों ने इस तरीके से गर्क कर दिया है कि आप इसकी कोई आ, बात ही नहीं की जा सकती है। आप नकलचियों को स्कूल में भर्ती कर रहे हो और जो योग्य है उसको टंकी पे चढ़वा कर उसको रोड पे निकलवा कर रोड शो करवाते हो, टंकी पे चढ़वा कर उसे प्रदर्शन करवा रहे हो। ये कहाँ का न्याय है योगी जी? आप ही के मुख से निकला है कि देर से देर से किया गया न्याय भी अन्याय के समान होता है। आप राम राज्य की बात करते हो और इस राम राज्य में एक प्राइमरी का बच्चा अगर अशिक्षित हो, आज कल देखिए जो भी प्राइमरी में बच्चे हैं, जिस तरीके से वहाँ पे जब आपकी टीम, आपके अधिकारी दौरा करते हैं तो वहाँ के बच्चे जिस तरीके से आपके अधिकारियों द्वारा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो बच्चे जवाब तक नहीं बता पाते हैं। कई कई बच्चे तो क ख ग घ नहीं लिख पाते हैं। क्यों क्यों नहीं लिख पाते हैं? क्योंकि आपके अधिकारियों की यही चाल है। अधिकारी आपको मुख्यमंत्री के रूप में इस बार नहीं देखना चाहते हैं, इसीलिए वो आपको अच्छे से घुमा रहे हैं। और कहीं ऐसा ना हो कि माननीय मुख्यमंत्री जी, आप जिस तरीके से अधिकारियों के झांसे में, अधिकारियों की बात मानते हैं, अधिकारियों के झांसे में आ रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो 2022 आपके लिए ऐसा ग्रहण बने कि वो अमावस की रात आपको फिर दोबारा दिखाई ही ना पड़े। इसीलिए आपसे बस इतना ही अपील करता हूँ कि हम योग्य अभ्यर्थियों के साथ न्याय कीजिए, क्योंकि योग आप ही ने कहा था कि शिक्षा शिक्षा मित्र अयोग्य हैं। सुप्रीम कोर्ट में आपने कहा था कि शिक्षा मित्र अयोग्य हैं और इनका समायोजन हम रद्द करते हैं, लेकिन आज आप खुद अयोग्य हो चुके हैं, क्योंकि आज योग्यता को आप टंकी पे चढ़वा के, रोड पे घुमवा के, पुलिस से लाठी मरवा के योग्यता को जिस तरीके से सड़क पे घसीटवाते हैं, आज आप खुद देख लीजिए कि आप एक समय था जब प्राइमरी का बच्चा आईएएस को बीट करता था, लेकिन आज वो समय है कि प्राइमरी का बच्चा क ख ग घ नहीं लिख पाता। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपकी ही कमी है।
शिक्षा सिर्फ UttarPradesh का ही मामला नहीं है, शिक्षा के पूरे देश का और इवन तो पूरे वर्ल्ड का मामला है। क्योंकि बिना एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव किए या बिना अच्छे एजुकेशन सिस्टम के किसी भी देश का या किसी भी प्रदेश का भला नहीं हो सकता। और जहाँ तक जहाँ तक आपका सवाल कि चार लाख, साढ़े चार लाख से ज़्यादा भर्तियाँ निकाली हैं, तो जितना विदित है सब लोगों को कि किस तरीके से लोगों को नौकरियाँ मिली हैं और कितनी मिली हैं। और जहाँ तक रही बात इसकी एजुकेशन सिस्टम की, एजुकेशन सिस्टम में जो एक लाख सैंतीस हज़ार जो भर्ती पूरी होनी थी, ये विद इन सिक्स मंथ होनी थी। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि विद इन सिक्स मंथ दो क्रमागत भर्तियों में इसको पूरा किया जाए। उसके बावजूद इस चीज़ को जो है तीन साल लगभग खींचा गया। इसका मतलब लगभग लगभग आप समझ लीजिए कि हर चीज़ का राजनीतिकरण हो चुका है कि जब इलेक्शन आना है तो सारी चीज़ें जो है आपको देखेंगे कि हाँ हो रही हैं, हो रही हैं, हो रही हैं, बस खाली बैनर और सारी चीज़ें मीडिया में छाई रहेंगी। और जब इलेक्शन ओवर हो गया उसके बाद में सब चीज़ों को ठंडे बस्ते में डाल करके उसको फिर से पेंडिंग डाल दिया। मेरा सवाल ये है सरकार से और उन अधिकारियों से कि इससे लाभ किसका है, हर चीज़ को, हर भर्ती को लटका करके। अगर यही योग्य अभ्यर्थी यही दो साल पहले अगर नियुक्त हो गए होते तो आज ये कहीं ना कहीं पढ़ा रहे होते, आज ये लोग कहीं ना कहीं इकॉनमी बूस्ट करने में पूरी तरीके से जो है कंट्रीब्यूट कर रहे होते, इनकी सैलरीज हो रही होती और इसके साथ ही साथ अदर इससे लिंक्ड जितने भी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो सकता था वो सब हो रहा होता, जो कहीं ना कहीं पूरे यूपी की तो सही, लेकिन इंडिया इंडियन इकॉनमी के लिए भी बेनिफिट होता है। लेकिन इसको लटका करके इस तरीके से भर्तियों को, चाहे जो है एजुकेशन की रही हो, चाहे पुलिस को या कोई भी वैकेंसी आप ले लीजिए, उनको लटका करके आप कितने दिन तक आप ढूंढते रहेंगे इस तरीके से? मेरा सवाल सरकार से है और उन अधिकारियों से। Please remember of your times when you were giving exams and think of your times. That's it.